नमस्कार, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं EXPRESS NEWS. जैसा कि जान रहे हैं, कुछ ही दिनों में 26 जनवरी आने वाला है और हर साल की तरह इस बार भी गांधी मैदान में यहां पर तैयारियां जोरों शोरों पर, टेंट लग चुका है और जिस तरीके से आप देख सकते हैं हमारे पीछे पुलिस बल के तमाम जवान मौजूद हैं और यहाँ पर लगातार इनसे अभ्यास कराया जा रहा है, लगातार परेड की प्रैक्टिस यहाँ पर ये करते नजर आ रहे हैं। लेकिन इस बार कोरोना की वजह से काफ़ी ज़्यादा उत्साहित नहीं दिख पा रहे हैं लोग, क्योंकि जितने सारे स्कूली बच्चे यहाँ पर आते थे, छोटे बच्चे से लेकर बड़े बच्चे तक जहाँ परेड में हिस्सा लेते थे, इस बार आप देख सकते हैं कि प्रैक्टिस में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर पुलिस बल के जवान ही मौजूद हैं। और जिस प्रकार से कोरोना ने इस बार भी मेला नहीं लगने ले दिया, हो सकता है कि वो जो रौनक आपको गोड्डा में देखने को मिलती हो प-, परेड की, वो जो खुशियाँ और वो जो लोगों में उत्साह दिखता हो, वो इस बार ना मिले। लेकिन इस समय आपके सामने मौजूद हैं सारे लोग, बाकी सारे जवान जो कि यहाँ पर लगातार सुबह में इस कड़कड़ाती ठंड में भी यहाँ पर लगातार आपको अभ्यास करते हुए नजर आ रहे हैं। देख सकते हैं इस समय यहाँ पर निरीक्षण किसी भी परेड का एक बड़ा हिस्सा होती है और यहाँ पर उसी का अभ्यास किया जा रहा है। अ, 26 जनवरी के दिन यहाँ पर गोड्डा के एसपी और डीसी मौजूद होंगे और यहाँ पे मौजूद सारे जवानों का यहाँ पर निरीक्षण किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस समय आपके सामने परेड का ये अद्भुत नज़ारा, किस प्रकार से सारे के सारी प्लाटून जो है एक एक करके आपके सामने यहाँ पर आती दिखाई दे रही है। 26 जनवरी को ऐसा ही भव्य नज़ारा आपको देखने को मिलेगा और उस भव्य नज़ारे के लिए ही ये सारे सिपाही आज इतनी मेहनत करते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये इनकी जज्बा का ही नतीजा है कि सुबह की इस कड़कड़ाती ठंड में ये सारे यहाँ मौजूद हैं और महिलाएं भी पुरुष के साथ कदम से कदम मिलाते हुए यहाँ पर पूरी बुलंदी के साथ यहाँ पर आपको दिखाई दे रही हैं कि 26 जनवरी और यहाँ पर लगातार तिरंगे को जो है सम्मान दिया जा रहा है, तिल-, तिरंगे को सैल्यूट किया जा रहा है और 26 जनवरी की ये परेड इस, अ, कार्यक्रम के बाद ख़त्म हो जाएगी। निरीक्षण हो चुका, अब, अ, परेड जो है अब फील्ड का एक चक्कर ले आने के बाद अपनी जगह पर जाएगी और उसके बाद दोबारा से ये जो, अ, निरीक्षण है यहाँ पर, ये जो परेड है यहाँ पर ख़त्म होता नजर आएगा। आप देख सकते हैं सारे उम्र के सारे जगह के लोग एक साथ कदम से कदम मिलाते हुए पैर चल रहे हैं, जो कि भारत की एकता का एक अद्भुत संदेश है। और लगातार तिरंगे को सैल्यूट करते हुए, सलामी देते हुए ये सारे के सारे प्लाटून यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं। संदीप कुमार जी, कैसा रहेगा सर, कैसी प्रैक्टिस चल रही है यहाँ पर और कितने बजे से कितने बजे तक आप लोग कर रहे हैं?
हम लोग का प्रैक्टिस यहाँ सुबह आठ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक हम लोग कर रहे हैं परेड। कल से 20 तारीख से हम लोग का प्रैक्टिस शुरू हो गया है। वरीय पदाधिकारी जैसे हम लोग को निर्देश दिए हैं, उनके निर्देशानुसार ही हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करवा रहे हैं। यहाँ पे परेड काफ़ी अच्छे से सभी लोग कर रहे हैं और इनका जो मेहनत जो इनसे कर रहे हैं, इससे हम लोग अनुमान लगा रहे हैं कि इस बार बहुत अच्छा परेड होगा।
इस बार हर बार जैसे स्कूली बच्चे मौजूद हुआ करते थे परेड में और इस बार शायद कोरोना की वजह से वो लोग यहाँ पर नहीं मौजूद हैं, क्या कह रहे हैं, कैसा उसकी वजह से कोई परेशानी दिक्कत आ रही है? वो जो उत्साह होता था बच्चों का, जो अपने आप में आप लोगों में भी उत्साह भर देता था, वो आज इस बार मौजूद नहीं है, क्या कहिएगा उसके बारे में?
ये बात सही है, बच्चे आने से यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगता था, वो देश के भविष्य हैं तथा उन्हीं के कारण यहाँ पे हम लोग को भी लगता था कि 26 जनवरी 15 अगस्त काफ़ी अच्छा वो उत्साह के साथ करते थे, लेकिन इस बार कोरोना को लेके वो नहीं आ पा रहे हैं। गाइडलाइन भी शायद ऐसा है कि 18 साल से 60 साल के बीच के लोग ही आएंगे, इस जिस कारण वो लोग नहीं आ पा रहे हैं। हमें भी इस बात का अच्छा महसूस नहीं हो रहा है, लेकिन कोरोना और लाइफ को देखते हुए ये डिसीजन लिया गया है।
और अभी जैसा आप बता रहे हैं कि कोरोना की गाइडलाइंस अभी नहीं आई हैं।
कोरोना का भी गाइडलाइंस जो हम लोग के ऑफिस में अभी तक नहीं पहुंची है, लेकिन जल्द ही हम लोग के पास मिल जाएगा। जो हमारा मीटिंग हुआ था उसमें बताया गया था कि पिछले बार का जो गाइडलाइंस है उसी के अनुसार ही हम लोग को कार्य करना है।
देखा आपने, यहाँ पर हमारी बात हुई परेड कमांडर से और इनका कहना है कि जिस प्रकार से गाइडलाइंस होंगी वैसे ही काम ये यहाँ पे करने वाले हैं। सारी तमाम सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर परेड आयोजन कराया जाएगा। तो ये हमारी छोटी सी खबर थी गांधी मैदान से और मैं हूँ राज और आप देख रहे हैं EXPRESS NEWS. तब तक के लिए धन्यवाद, बने रहिए और जय हिंद।